सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। टीम-11 की बैठक के साथ अधिकारियों के साथ बैठक करते हुए cm yogi adityanath नजर आ रहे हैं। तो इस बैठक में जहां हर दिन Corona को लेकर प्रदेश की क्या स्थिति है, कितने मामले 24 घंटे के भीतर सामने आ रहे हैं, इसके साथ ही अहम मुद्दा क्या कुछ रहने वाला है, चाहे वो प्रवासियों को लेकर हो, रोजगार को लेकर हो, चाहे फिर किसी और तरह की मदद जो जनता को लगातार cm yogi adityanath देते रहते हैं। और ऐसे में आज एक बार फिर से अहम बैठक फिलहाल टीम-11 के अधिकारियों के साथ दिशा निर्देश देते हुए cm yogi adityanath नजर आ रहे हैं। तो आज ही बता दें कि बिजली की सौगात प्रदेश को दी गई है और लक्ष्य जो 24 घंटे का यहां पर रखा गया था कि 24 घंटे लोगों को बिजली की उपलब्धता हो पाएगी, आपूर्ति हो पाएगी, तो उस लक्ष्य की ओर एक कदम आगे यहां पर बढ़ाया गया है। और अब उस कार्यक्रम के बाद सीधे टीम-11 की बैठक के साथ cm yogi adityanath नजर आ रहे हैं। तो बता दें कि प्रदेश में भी अगर देखा जाए तो Corona से संक्रमित मरीजों का जो आंकड़ा है वो हर दिन बढ़ रहा है। लखनऊ की बात करें तो वहां पर भी रोजाना नए केस आ रहे हैं और काफी ज्यादा संख्या में आ रहे हैं। और अगर प्रदेश में मरीजों के बढ़ने की संख्या के पीछे की वजह जाने तो प्रवासियों का प्रदेश में लौटना है, क्योंकि cm yogi adityanath ने तमाम राज्यों से जिस तरह से प्रवासियों को उनके अपने प्रदेश में बुलाया, अपने घर पहुंचाया, तो ऐसे में अब ये लोग संक्रमित हो रहे हैं और इनके संक्रमण से कुछ और लोग जब संक्रमण संपर्क में आ रहे हैं तो वो भी Corona की चपेट में आ जा रहे हैं। और इसी के चलते देखा जाए तो फिलहाल हर एक जिले से, हर एक शहर से खबर ये कि आंकड़े बढ़ रहे हैं। तो पूरी व्यवस्था प्रदेश में की जा रही है, चाहे, अ, क्वारंटीन सेंटर्स को लेकर हो, चाहे अस्पतालों को लेकर हो, चाहे फिर प्रवासी अब कैसे अपना पालन पोषण करेंगे, कैसे अपने परिवार को पालेंगे, कैसे उन्हें रोजगार वो उपलब्ध हो पाएगा, तो हर एक मुद्दे पर गहन चर्चा करते हैं। इसके साथ ही उस निर्देश का जो अधिकारियों को दिया गया है उसका फीडबैक भी वक्त वक्त पर लिया जाता है। तो रोजाना ही बैठक होती है, 24 घंटे के हालातों को लेकर समीक्षा की जाती है। जो भी फैसले अभी तक cm yogi के जरिए लिए गए हैं, सरकार के जरिए लिए गए हैं, उनकी समीक्षा होती है और समीक्षा बैठक में जो भी हल निकलता है उसके मुताबिक अधिकारी वहां पर कार्य करते हैं।